Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको वन टू ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी Frock बनाना सिखा रहे हैं, जिसमें नीचे की साइड हमने इसमें फ्रिल लगा दिया है। 50 सेंटीमीटर हमने इसमें फैब्रिक लिया है और 50 सेंटीमीटर प्रिंट फैब्रिक लिया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये दो पीस यहाँ पर हमने ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 16 इंच है और चौड़ाई भी इसकी 16 इंच है। ये हमारे बिल्कुल चकोर दो पीस ले लिए हैं। अब हम इसको ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर हमारी हो गई है। ये इस साइड से हमें इसका 4.5 इंच पर निशान लगा लेना है और इस निशान को हमें ऐसे सीधा करते हुए मिला लेना है। फ्रेंड्स, बीच से हमें इंच टेप ऊपर की साइड को रखना है, हमें इसमें गोलाई नहीं करनी है, ऐसे ही सीधा निशान लगा लेना है। अब हम इसकी टोटल लेंथ माप लेते हैं। 16 इंच इसकी लेंथ है। इस पर बराबर निशान हम लगा लेते हैं और अब इन निशानों को मिला लेते हैं। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। ऊपर की साइड से भी हमें इसको ऐसे ही कटिंग कर लेना है सीधा। यहाँ से आर्म होल के लिए हमें इस पर 3.5 इंच का निशान लगा लेना है और 1 इंच इसको अंदर की साइड को करना है। इसमें हमें गोलाई कर लेनी है। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, दोनों पीस यहाँ पर हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। ये हमने दो पीस फ्रिल के लिए ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 6 इंच है और चौड़ाई में ये 50 इंच है। इसको हमें एक साइड से फोल्ड कर लेना है और एक साइड पर हमें इसकी चुन्नटें डालनी है। यहाँ पर ये एक पीस हमने ले लिया है, जिसकी लेंथ 5 इंच है और चौड़ाई में ये 25 इंच है। हमें इसको ऐसे करते हुए डबल कर लेना है और इस साइड से 2 इंच का इस पर निशान लगा लेना है और इस निशान को वी शेप में कर देना है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, जो हमने पीस कटिंग किया हुआ है, इसमें सेंटर में हमने निशान लगा लेना है और ऐसे करते हुए हमें इसमें प्लेट्स डालनी है। इस साइड की प्लेट्स हमें इस साइड को डालनी है और दूसरी साइड की दूसरी साइड को हमें प्लेट्स डालनी है।
ऐसे हमें पूरे फ्रिल में प्लेट्स डालकर तैयार कर लेना है। ये रेब के लिए हमने पाइपिंग ली है आर्म होल में लगाने के लिए और डोरी और नेक में लगाने के लिए। ये हमने एक सीधी पाइपिंग ली है जो हमने फ्रिल कटिंग किया हुआ है उसमें लगाने के लिए। इसकी चौड़ाई वन इंच है। अब हम इस पट्टी को ऐसे यहाँ पर रखते हैं और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब यहाँ से वी शेप इसकी हम दूसरी साइड में मोड़ लेते हैं। ये देखिए हमारी ये पाइपिंग लग चुकी है। अब हम इसको ऊपर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, जो हमने नीचे की सिलाई इसमें लगाई हुई है उस सब सिलाई को हमें इसके नीचे की साइड में ही दाब देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमारी पाइपिंग कितनी प्यारी सी भरकर तैयार हो रही है। पूरी पाइपिंग हमने लगा दी है। अब हम इसके सेंटर में प्लेट्स डालते हैं। पहले हमें सबसे बीच की प्लेट्स डालनी है, फिर उसके बराबर में प्लेट्स डालनी है। प्लेट्स के अंदर की साइड हमें कम से कम वन इंच की गहराई लेनी है। अगर आपका फ्रिल एक्स्ट्रा हो जाए, Frock के नेक पर ज़्यादा हो, तो आप उसको साइड में से कट कर सकते हैं। दूसरी साइड में भी हमें प्लेट्स इसमें ऐसे ही डाल लेनी है। ये देखिए कितनी प्यारी सी ये हमारी प्लेट्स डल रही हैं। ये सभी प्लेट्स यहाँ पर हमने डाल ली हैं। अब हम इसको Frock पर लगा देते हैं। Frock के नेक पर हमें इसको ऐसे रखना है और यहाँ पर रखकर एक सिलाई इस पर लगाने देनी है। फ्रेंड्स, इस Frock को आप बहुत आसानी से घर पर सील सकते हैं और हमने स्टेप बाय स्टेप वीडियो में बताया है। और वैसे भी ये बहुत इजी डिज़ाइन है, आप इसको बहुत जल्दी घर पर बना सकते हैं। साइड में से भी हम इस पर आर्म होल में सेट करते हुए सिलाई लगा देते हैं। अब हमें यहाँ पर एक पाइपिंग लगानी है। पाइपिंग को हल्का हल्का सा खींचना है, ज़्यादा नहीं खींचना है। उल्टी साइड पर हमें इसकी पाइपिंग लगानी है और सीधी साइड को इसको पाइपिंग को हमें पलटना है।
ये देखिए कितनी प्यारी सी ये हमारी पाइपिंग लगकर तैयार हो गई है। अब हमें दूसरी पाइपिंग अपनी जो हमने रेब की कटिंग की हुई है वो लेते हैं और इस पर Frock पर रॉन्ग साइड में उस पाइपिंग को रखना है और आर्म होल में सिलाई लगा देनी है। यहाँ से हम इसको निकाल लेते हैं और डोरी को दोनों साइड से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेते हैं। इस स्टेप को हमें खींचना नहीं है क्योंकि ये हमारी रेब की स्टेप है। इसको ढीला ढीला छोड़ते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। अगर आप इसको खींचेंगे तो आपकी स्टेप लंबी हो जाएगी ज़्यादा और चौड़ाई में कम हो जाएगी। अब नीचे से आर्म होल की जो हमारी पाइपिंग लगी हुई है उस पर हम सिलाई लगा देते हैं अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए। दूसरी साइड में भी हमें आर्म होल की पाइपिंग ऐसे ही लगाकर तैयार करनी है। इसको हम नीचे की साइड से लगाते हैं, यहाँ से ऊपर स्टेप छोड़ देते हैं एक्स्ट्रा। ये देखिए पाइपिंग हमारी लग चुकी है। अब हमें इस पाइपिंग को फोल्ड करना है और इस पर सिलाई लगा देनी है। दोनों तरफ से पाइपिंग को हमें फोल्ड करते हुए स्टेप भी इसी में ही तैयार करनी है। स्टेप हमें इसमें अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये आप देख सकते हैं हमारी स्टेप दोनों तैयार हो गई हैं। ऐसे ही हमें बैक साइड में भी अपने लगा लेना है। पहले हम नेक पर पाइपिंग लगाते हैं। बैक साइड में हमने फ्रिल नहीं लगाया है नेक में, सिर्फ ये फ्रिल हमने फ्रंट साइड के डिज़ाइन में लगाया है। इसको हम अंदर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और इस पर सिलाई लगा देते हैं। अब इसमें भी आर्म होल में हमें ऐसे ही पाइपिंग लगा लेनी है जैसे हमने फ्रंट साइड के आर्म होल में लगाई है। एक पाइपिंग हम इसकी भी आपको लगा कर दिखाते हैं।
फ्रेंड्स, पाइपिंग को हमें Frock की रॉन्ग साइड पर रखना है और राइट साइड पर पाइपिंग को पलटना है। दोनों तरफ से स्टेप फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं। स्टेप को हमें बिल्कुल भी खींचना नहीं है क्योंकि पाइपिंग हमारी रेब की है तो ये खींचकर ज़्यादा लंबी हो जाएगी और चौड़ाई में कम हो जाएगी, इसलिए हम इसको ढीला ढीला छोड़ते हुए सिलाई लगाते हैं। नीचे की आर्म होल की हम फोल्ड करते हुए पाइपिंग पर सिलाई लगाकर तैयार कर देते हैं। ये देखिए हमारी पाइपिंग लग चुकी है। इस साइड में भी हम ऐसे ही पाइपिंग लगा लेते हैं। दोनों हमने अपने Frock के पीस तैयार कर लिए हैं। ये हमारा फ्रिल है। फ्रिल को हमें बारीक सा एक साइड से फोल्ड कर लेना है। बैक साइड का फ्रिल भी हमें ऐसे ही फोल्ड करना है और फ्रंट साइड का फ्रिल भी हमें ऐसे ही फोल्ड करना है। ये देखिए हमने फ्रिल को फोल्ड कर लिया है। अब हम इसके इस साइड में बारीक बारीक सी चुन्नटें डाल देते हैं। फ्रेंड्स, चुन्नटें आप अपने हिसाब से इसमें किसी भी तरह की डाल सकती हैं, जिस तरह की चुन्नटें आपको अच्छी लगती हो। अब हम इसको Frock पर रख लेते हैं और नीचे के घेरे पर सेट कर देते हैं। सिलाई लगाकर दोनों फ्रिल चुन्नटें हमें सेट करते रहना है और फ्रिल को घेरे पर लगाकर तैयार कर देना है। बैक साइड का घेरा भी हमें सेम फ्रिल लगाकर ऐसे ही तैयार करना है। ये देखिए फ्रिल हमारा लग गया है। अब हम नीचे की साइड का सब फैब्रिक फ्रिल Frock के नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये फ्रिल बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। ये देखिए फ्रिल यहाँ पर हमने इसका लगा दिया है। दूसरे पीस में भी हमें फ्रिल ऐसे ही लगाकर तैयार कर लेना है। ये हमने बो के लिए, लुप्पी के लिए चार पीस लिए हैं। इसको हमें थ्री इंच की लेंथ का रखना है और थ्री इंच की चौड़ाई का रखना है। डबल यहाँ से कर लेना है और इसमें गोलाई की शेप हमें कर देनी है। अब हम एक लुप्पी लेते हैं और उसके अंदर डोरी को रखते हैं और उस पर हम सिलाई लगा देते हैं। डोरी की साइड से हमें पक्का करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगानी है।
ये हमने टू पीस बो के लिए लिए हैं, जिसकी लेंथ 2.5 इंच है और लंबाई में ये 6 इंच है। हम इसको ऐसे करते हुए डबल कर लेते हैं और यहाँ से थोड़ी सी सिलाई इस पर लगा देते हैं। दूसरी साइड से भी हमें इस पर इस तरीके से ही थोड़ी सी सिलाई लगा देनी है। अब इस सिलाई वाले हिस्से को हमें इसमें बीच में कर देना है और साइड में सिलाई लगानी है। बीच से हम इसको पलट लेते हैं। बीच में हम इसमें चुन्नटे डालकर इसके हिस्से को बहुत छोटा सा कर लेते हैं। ये देखिए हमारी ये चुन्नटे डलकर बो में तैयार हो गई है। छोटी सी बो हमने तैयार कर ली है। दो बो यहाँ पर हमने लगानी है। इसको हम हाथ की सुई की मदद से पक्का कर देते हैं, यहाँ पर लगा देते हैं। अब हम इसको ऐसे करते हुए रख लेते हैं और साइड में फिटिंग की सिलाई इसमें लगा देते हैं। दूसरी साइड में भी हमें फिटिंग की सिलाई इसमें ऐसे ही लगाकर तैयार कर लेना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी प्यारी सी हमारी ये Frock बनकर तैयार हो गई है। बेबी को पहनाकर उसके हिसाब से हम इन स्टेप को बांध देते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।